रविवार बेंगलुरु में दो मोटरसाइकिलों की टक्कर के बाद एक बाइक पर सवार पति पत्नी नीचे गिर गए, लेकिन उनकी मासूम बेटी बाइक पर ही बैठी रह गई। इतना ही नहीं, काफी दूर तक बाइक चलती रही और बची ना गिरी, ना उसे चोट ही आ रही। इस हैरान कर देने वाले हादसे की वीडियो फुटेज देखकर लोग हैरान हैं। वीडियो में दिख रहे नजारे आए खबरों के मुताबिक बताया जा रहा है कि बेंगलुरु के रहने वाले चन्नापरमेश्वर और उनकी पत्नी रेणुका अपनी करीब पाँच साल बेटी के साथ बाइक पर कहीं से लौटकर घर जा रहे थे। इस बीच उनकी मोटरसाइकिल को पीछे से एक दूसरी बाइक ने टक्कर मार दी। इसके बाद दोनों पति और पत्नी सड़क पर गिर पड़े, लेकिन बाइक नहीं गिरी। आयर तकरीबन 300 मीटर तक चलती चली गई। आयर साथ ही उस पर बैठी उनकी बच्ची भी बिना गिरे आगे चली गई। मजेदार बात तो यह है कि सड़क पर तेजी से दूसरे वाहन आ जा रहे थे, लेकिन बाइक बिना किसी गाड़ी में टक्कर के आगे बढ़ती गई। आखिरकार बाइक सड़क किनारे जहां जाकर गिरी वह सड़क का डिवाइडर था। बच्ची गाड़ी से उछल कर डिवाइडर के बीच में जहां घास लगी थी आयर जमीन मुलायम थी वहां पर गिरी। इसका नतीजा ये हुआ कि उसे एक खरोंच तक नहीं आई। ये सारी घटना बाइक के पीछे चल रही एक कार के डैशबोर्ड पर लगे कैमरे में रिकॉर्ड हो गई। बाद में इसे कार चालक ने सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया, जो देखते देखते वायरल हो गया। हालांकि इस मामले की पुलिस में रिपोर्ट दर्ज हुआ है या नहीं, ऐसी कोई सूचना नहीं मिली है।